ठीक है? तो वेक्टर क्वांटिटी क्या है और स्केलर क्वांटिटी क्या है, उसके हम लोग एग्जांपल्स लेते हैं अभी। तो स्केलर क्वांटिटी मतलब देखो, एग्जांपल्स देता हूं तो तुमको अंडरस्टैंड हो जाएगा। स्केलर क्वांटिटी क्या है? अगर इस पेन का मास, अगर इस पेन का मास वन किलोग्राम है, वन किलोग्राम नहीं है, दो सौ, डेढ़ सौ ग्राम, सौ ग्राम रहेगा। अगर इस पेन का मास वन किलोग्राम है, मास कितना है? वन किलोग्राम, तो इस मास का डायरेक्शन, पेन का मास है वन, तो मैग्नीट्यूड कितना हो गया? वन। पेन का मास कितना है? इस पेन का मास है वन किलोग्राम, तो मैग्नीट्यूड कितना हो गया? वन। तो वन किलोग्राम को कुछ डायरेक्शन रहता है क्या? डाउनवर्ड डायरेक्शन में वन किलोग्राम है, या फिर दिस डायरेक्शन में वन किलोग्राम है, या फिर उस डायरेक्शन में वन किलोग्राम है, या फिर ऊपर की डायरेक्शन में वन किलोग्राम है, उसको कुछ डायरेक्शन नहीं है, इसको कुछ डायरेक्शन नहीं है, बस मैग्नीट्यूड है, तो इसको बोलते हैं स्केलर। इसको डायरेक्शन नहीं है, बस मैग्नीट्यूड है, तो इसको बोलते हैं स्केलर। स्केलर का और एग्जांपल क्या है? मास है, मास के बाद क्या है? लेंथ है। ओके, चलो, तो इस पेन की लेंथ कितनी है? चलो चलो इधर देखो सब लोग, तो इस पेन की लेंथ कितनी है? पेन की लेंथ मैं एज्यूम करता हूं टेन सेंटीमीटर है, टेन सेंटीमीटर के आसपास रहेगी या फिर थोड़ा फिफ्टीन सेंटीमीटर तक रहेगा ये, फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो मैं पेन की लेंथ कितना एज्यूम किया है मैंने? टेन सेंटीमीटर। तो लेंथ टेन सेंटीमीटर है, मतलब मीटर में कितना? Zero point one zero metre, metre में कितना? Zero point one zero metre. अब ये लेंथ इस डायरेक्शन में दस है, क्या इस डायरेक्शन में दस है, क्या नीचे दस है, क्या ऊपर दस है, ऐसा तो हम लोग बोलते नहीं। लेंथ को कुछ डायरेक्शन रहता नहीं, तो लेंथ भी क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। लेंथ भी क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। और कौन सी स्केलर क्वांटिटी है? और कौन सी स्केलर क्वांटिटी है? अभी ये बोलो मुझे, ये है स्केलर, ये क्वांटिटी भी है स्केलर, ऐसा है S C A L A R. अभी acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, ये ये क्या है? ये स्केलर है क्या वेक्टर है? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को मैग्नीट्यूड भी है, ये वेक्टर है। Acceleration, very good, acceleration due to gravity क्या है? इसको मैग्नीट्यूड है, कितना मैग्नीट्यूड रहता है उसका? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कितना रहता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का मैग्नीट्यूड? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और उसको डायरेक्शन भी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कैसा रहता है? डाउनवर्ड। ये पेन मैंने छोड़ दिया तो पेन किधर जा रहा है? डाउनवर्ड जा रहा है।
ये डस्टर भी छोड़ दिया तो डस्टर किधर जा रहा है ऐसा? डाउनवर्ड ही जा रहा है। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उसका डायरेक्शन डाउनवर्ड है और उसको मैग्नीट्यूड भी है। तो डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी है तो ये है वेक्टर। डायरेक्शन भी है उसको और मैग्नीट्यूड भी है तो उसको हम लोग बोलते हैं वेक्टर। ठीक है, चलो और क्या है देखो, वेलोसिटी लिया मैंने, वेलोसिटी भी क्या है? वेक्टर है। वेलोसिटी भी क्या है? वेक्टर है। वेलोसिटी क्यों वेक्टर है? देखो अभी अपने पास एक कार है और कार को हम लोग भगा रहे हैं। अपने पास कार है और कार को हम लोग भगा रहे हैं। अभी थोड़ा प्रॉब्लम है क्या, कार को भगाने के लिए डीजल लगता है और डीजल के लिए अभी अपने पास पैसे नहीं है, लॉकडाउन है इसलिए क्या हो गया, अभी पैसा ही नहीं किसी के पास। वो बात अलग है, लेकिन प्री लॉकडाउन बात कर रहा हूं मैं, प्री लॉकडाउन जब अपना जेब भरा हुआ था, बहुत पैसा था, ओके, तब क्या था, तब हम लोगों को कार भगाना था। तब हम लोगों को क्या करना है, कार भगाना था। तो कार का वेलोसिटी है 30 मीटर पर सेकेंड, ये बहुत ज्यादा वेलोसिटी है। कार, कार का वेलोसिटी कितना है, 30 मीटर पर सेकेंड। इतना वेलोसिटी से मैं कार भगा रहा हूं। तो कार का वेलोसिटी को डायरेक्शन रहता है, कार इधर भाग रहा है क्या, इधर भाग रहा है क्या, देखो इधर ऐसा कार है, ये अपना ग्राउंड है, ऐसा इधर ग्राउंड है, बहुत बड़ा ग्राउंड है और बीच में कार है। तो कार इधर भाग रहा है क्या, क्या आगे जा रहा है, क्या इधर जा रहा है, क्या इधर जा रहा है, क्या इधर जा रहा है। तो कार की वेलोसिटी को डायरेक्शन भी है, कार की वेलोसिटी को डायरेक्शन भी है और उसको मैग्नीट्यूड भी है। 30 मीटर पर सेकेंड से इधर जा रहा है, या फिर 30 मीटर पर सेकेंड से इधर जा रहा है, या फिर इधर जा रहा है, या फिर इधर जा रहा है। तो velocity has direction as well as magnitude, velocity has direction as well as magnitude. तो वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी है वेक्टर, वेलोसिटी है वेक्टर, ठीक है। तो अभी, अभी क्या है, और देखो और कौन सा पैरामीटर है तुमको पता है, फोर्स। और कौन सा पैरामीटर है कि जो तुमको पता है, फोर्स। और कौन सा पैरामीटर है कि जो तुमको पता है, फोर्स। तो फोर्स क्या है, स्केलर है क्या वेक्टर है? तो फोर्स है वेक्टर, फोर्स क्या है, वेक्टर, ठीक है। अब वेक्टर क्यों है, देखो वेक्टर क्यों है। अभी यहाँ पर पेन है, यहाँ पर पेन है, तो पेन को कैसा फोर्स हम लोग लगा रहे हैं, मैं इधर से 2 न्यूटन लगाता हूं तो इधर भागता है, मैं पेन को इधर से अगर 2 न्यूटन लगाता हूं तो इधर भागता है, पेन को मैं इधर से टू न्यूटन, 2 न्यूटन लगाता हूं तो आगे भागेगा। तो फो-, ये भी फोर्स 2 न्यूटन ही है। चलो चलो इधर देखो, फुल, फुल अटेंशन देने का, फुल कंसंट्रेशन के साथ वीडियो देखो, अलग रूम में बैठो बैठो। जब लोग, जब तुम लोग वीडियो देख रहे हो, जब तुम लोग पढ़ाई कर रहे हो, जब लेक्चर चल रहा है, अलग रूम में बैठो तब अच्छा कंसंट्रेशन होगा, ठीक है? नहीं तो उधर से मम्मी घूम रही, उधर से पप्पा घूम रहा है, उधर से भैया के बीच में से ऐसा कुछ तो तुमको पीछे से ऐसा ऐसा पेन लगा रहा है। ऐसा अगर होगा, ऐसा अगर होगा तो पढ़ाई क्या होगा? पढ़ाई अच्छा नहीं होगा, ठीक है ना? अलग रूम पे बैठो, अलग रूम पॉसिबल नहीं है तो छत पे बैठो, ओके? कुछ तो अरेंजमेंट करो, कुछ तो अरेंजमेंट करो। अभी डिफिकल्ट टाइम्स है तो सबको कुछ ना कुछ अरेंजमेंट करके पढ़ना पड़ेगा, ठीक है? अगस्त में बोला है तो शायद अगस्त में चालू हो जाएगा फिजिकल क्लासेस, तब तक ऐसा ही करना पड़ेगा। और अच्छा रिजल्ट चाहिए, वेरी गुड रिजल्ट चाहिए, नीट में अच्छा रिजल्ट चाहिए, जेई में अच्छा रिजल्ट चाहिए, तो कब से पढ़ाई स्टार्ट होना चाहिए? मई से पढ़ाई स्टार्ट होना चाहिए। तो इसलिए हमने फाउंडेशन भी कब से स्टार्ट किया? मई से फाउंडेशन भी स्टार्ट हुआ है, ठीक है? तो टाइम पास करके कुछ नहीं होने वाला। अभी क्लासेस बहुत दूर है, अभी अगस्त में चालू होने वाला, ऐसा नहीं है। अच्छा रिजल्ट चाहिए तो पढ़ाई अब से ही करना पड़ेगा, ठीक है? तो अलग रूम में बैठते जाओ, प्रिफरेबली टेबल और चेयर पे, नहीं तो फ्लोर पे, नीचे जमीन पे बैठो, ठीक है? चलो, तो क्या है, क्या बोल रहे थे हम लोग? फोर्स। फोर्स क्या है? फोर्स भी वेक्टर है, फोर्स को भी डायरेक्शन है और फोर्स को मैग्नीट्यूड भी है। दो न्यूटन का फोर्स इधर से लगाए तो पेन इधर भागता है, दो न्यूटन का फोर्स ऐसा पीछे से लगाए तो इधर भागता है पेन, ऐसा इधर से लगाए तो पेन इधर भागता है। तो ये भी दो न्यूटन है फोर्स, इधर का भी फोर्स दो न्यूटन है, और ऐसा पीछे से जो लगाया मैंने वो भी दो न्यूटन है, लेकिन हर एक का काम अलग है, हर एक फोर्स का काम अलग है। इधर से दो न्यूटन लगाए तो इधर भागेगा, इधर से दो न्यूटन लगाएगा लगेगा तो आगे भागेगा। तो हर एक दो न्यूटन का फोर्स, हर एक दो न्यूटन का फोर्स अलग काम करता है। क्यों? क्यों? क्योंकि हर एक फोर्स अलग है, हर एक फोर्स अलग है। तो फोर्स में क्या मैटर करता है? उसका डायरेक्शन भी मैटर करता है और उसका मैग्नीट्यूड भी। दो न्यूटन इधर से लगाए तो अलग काम होता है, इधर से लगाए तो अलग काम होता है। तो फोर्स क्या है? वेक्टर है। फोर्स क्या है? वेक्टर है। उसमें क्या है? डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी है, ठीक है? चलो, डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर है, डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर है, ओके। डिस्टेंस क्या है? डिस्टेंस क्या है? स्केलर है। जितना तुम लोगों को टर्म्स पता है मुझे बोलते जाओ, तुमको कुछ डिफिकल्टी रहेगा तो अभी कमेंट में पूछो मुझे। जितना तुमको पता है अब तक फिजिकल क्वांटिटीज उनका हम लोग देखेंगे स्केलर है क्या वेक्टर है। डिस्टेंस क्या है? स्केलर है। उसके बाद स्पीड क्या है? स्पीड क्या है? स्केलर है।
स्पीड मतलब गाड़ी का स्पीड थर्टी है। स्पीड और वेलोसिटी इनको अलग अलग डिफाइन किया है। स्पीड और वेलोसिटी इनको अलग अलग डिफाइन किया है। वेलोसिटी मतलब उसमें डायरेक्शन भी रहेगा और मैग्नीट्यूड भी रहेगा और स्पीड मतलब उसमें बस मैग्नीट्यूड। तो कार का स्पीड थर्टी है मतलब थर्टी है, लेकिन किधर है वो पता नहीं चलता। कार का स्पीड थर्टी है ऐसा बोला है तो कार का स्पीड थर्टी है, लेकिन इधर है स्पीड, क्या इधर है, क्या इधर है, इधर है, ऐसा इंफॉर्मेशन नहीं मिलता। लेकिन कार का वेलोसिटी थर्टी है ऐसा नहीं बोल सकते हम लोग। कार का वेलोसिटी थर्टी है ऐसा मैं नहीं बोल सकता। क्या बोलना पड़ेगा? कार का वेलोसिटी इधर थर्टी या फिर कार का वेलोसिटी इधर थर्टी है, ठीक है। तो उनको अलग अलग डिफाइन किया है, उनको अलग अलग डिफाइन किया, किया है। तो स्पीड स्केलर है, डिस्टेंस स्केलर है, डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस के सिमिलर रहता है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या रहता है? वेक्टर रहता है। फिर वर्क क्या है बोलो? वर्क है स्केलर, वर्क स्केलर। वर्क क्यों स्केलर है? देखो यहाँ पे पेन पड़ा है, देखो यहाँ पे पेन पड़ा है, उसको मैंने ऊपर उठाया, यहाँ पे पेन पड़ा था उसको मैंने ऊपर उठाया। ये करने के लिए क्या हुआ है, मेरा फाइव जूल्स खर्चा हो गया। यहाँ पर पेन पड़ा था उसको मैंने उठाया, ये पेन उठाने के लिए मेरा कितना खर्चा हुआ, कितना एनर्जी खर्चा हुआ, मेरा फाइव जूल्स का खर्चा हुआ। तो जितना मेरा एनर्जी का खर्चा होता है, जितना मेरा एनर्जी का खर्चा होता है उसको बोलते हैं वर्क। जितना मेरा जेब में से खर्चा होता है क्या, जूल्स, तो उसको बोलते हैं वर्क, ठीक है ना। वर्क मतलब जितना खर्चा होता है उसको बोलते हैं। तो इसको ऊपर उठाने के लिए मेरा खर्चा हुआ फाइव जूल्स, मतलब मेरे में, मेरे अंदर जितना एनर्जी था उसमें से फाइव जूल्स इसको देना पड़ा, उसमें से फाइव जूल्स इसको देना पड़ा। तो इसको ऊपर, ऊपर उठाने को फाइव जूल्स खर्चा हुआ, तो वर्क होता है फाइव जूल्स। अब फाइव जूल्स ऊपर है क्या, फाइव जूल्स नीचे है क्या, फाइव जूल्स उधर है, ऐसा कुछ नहीं रहता। तो वर्क क्या रहता है, स्केलर रहता है, और एनर्जी भी क्या रहती है, स्केलर रहती है। वर्क क्या रहता है, स्केलर रहता है, और एनर्जी भी क्या रहती है, स्केलर रहती है, ठीक है। मास तो मैंने बता दिया पहले, इधर मास पहला ही एग्जांपल लिया है। मास क्या है, स्केलर है। मास पहला ही एग्जांपल लिया है। मास क्या है, स्केलर है। वेट क्या है, मास जैसा ही रहता है वेट। वेट मतलब एमजी रहता है ना, वेट हुआ है तुमको ग्रेविटेशन में टेंथ में। तो वेट क्या है, वेट मतलब इस पेन का वेट, इस पेन का वेट, वेट मतलब ग्रेविटी मतलब अर्थ इस पेन को कितना नीचे खींच रही है। वेट मतलब क्या रहता है, ये अर्थ है, अर्थ इस पेन के ऊपर अर्थ ने जितना भी फोर्स लगाया उसको, एक मिनट बैटरी लो हो गया जरा, ठीक है, तो वेट क्या रहता है? इस पेन के ऊपर अर्थ ने कितना फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगाया, इस पेन के ऊपर अर्थ ने कितना फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगाया, उसको बोलते हैं वेट। उसको क्या बोलते हैं? वेट। तो वेट मतलब क्या रहता है? वेट मतलब अर्थ ने लगाया हुआ force. Weight is what? Force applied by earth on the object. Weight का मतलब क्या होता है? Force applied by earth on the object. तो फोर्स ही रहता है, वेट मतलब फोर्स ही रहता है। तो वेट अगेन क्या है? वेक्टर। तो वेट क्या है? वेक्टर है। वेट अगेन क्या है? वेक्टर है। ठीक है, चलो उसके बाद नेक्स्ट क्या आया है? पावर। पावर, पावर क्या है? स्केलर। पावर मतलब एनर्जी पर यूनिट टाइम रहता है। पावर क्या रहता है? एनर्जी पर यूनिट टाइम रहता है। तो पावर क्या रहती है? स्केलर। पावर सपोज अभी, अ, फैन पावर कंज्यूम कर रहा है, फैन का पावर है, पावर कंजम्पशन है 50 वाट का। जनरली जब सीलिंग फैन रहता है, ऊपर का फैन, उसका पावर कंजम्पशन कितना रहता है? 50 वैट्स। तो 50 वैट्स इधर कंज्यूम कर रहा है क्या, इधर कंज्यूम कर रहा है, किधर कंज्यूम कर रहा है, तो उसको कुछ डायरेक्शन नहीं रहता, उसको कुछ डायरेक्शन नहीं रहता। तो पावर भी क्या है? स्केलर है। उसके बाद आया है प्रेशर। प्रेशर ये अलग क्वांटिटी है। प्रेशर ना वेक्टर है, ये ना स्केलर है। प्रेशर ना तो वेक्टर है ना तो स्केलर है। अब ऐसा क्यों? जब प्रेशर चैप्टर हो जाएगा फ्लूइड डायनामिक्स तब मैं बताता हूं। अब बस याद रखो, प्रेशर ना तो वेक्टर है ना तो स्केलर है। ठीक है, चलो इतना क्वांटिटीज लिखो फटाफट, इतना एग्जांपल्स लिखो। चैप्टर का नाम लिखा है, चैप्टर का नाम क्या है? वेक्टर, हेडिंग लिखो। उसके बाद इतना एग्जांपल्स लिख के लो। चलो फटाफट काम करो। वेक्टर का डेफिनेशन और स्केलर का डेफिनेशन उसके बाद में देता हूं। वेक्टर का डेफिनेशन और स्केलर का डेफिनेशन इन, इन एग्जांपल्स के बाद देता हूं मैं। ओके, चलो फटाफट लिखना चालू करो। इधर लिखो मास, मास स्केलर, उसके बाद वेट, उसके बाद लेंथ, एग्जाम्पल ऐसा, उसके बाद लेंथ, फिर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मतलब उसके बाद वेलोसिटी, उसके बाद फोर्स। चलो लिखो। जो वेक्टर है, जो टेंसर, सही है, टेंसर बोलते हैं उसको। वे-, जो वेक्टर भी नहीं है, जो स्केलर भी नहीं है, उसको बोलते हैं टेंसर। ऐसी क्वांटिटीज रहती है, एक तो प्रेशर है और एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, वो तुमको हो जाएगा नेक्स्ट। दो ही क्वांटिटीज ऐसी है फुल सिलेबस में, एक moment of inertia and pressure. ये वेक्टर भी नहीं है, स्केलर भी नहीं है, इनको बोलते हैं टेंसर। क्यों टेंसर बोलते हैं, क्या है, उन चैप्टर्स में देखेंगे। अब बस याद रखो। चलो लिखो फटाफट, लिख के ले लो।
हाँ अच्छा अच्छा अच्छा। करंट को स्केलर बोलते, करंट को टेंसर नहीं बोलते, करंट को स्केलर ही बोलते। इलेक्ट्रिक करंट को टेंसर नहीं बोलते, स्केलर ही बोलते। इतना लिखो, उसके बाद आगे के एग्जांपल्स देखेंगे। पहला इतना लिखो और एग्जांपल्स तुमको जो चाहिए बताओ मुझे, हर एक का देखेंगे अब। अब टाइम भी स्केलर है, टाइम लिखेंगे इसके बाद। इतना पहले तो लिख के, लिख के तो लो। चलो हो गया। चलो उसके बाद लिखो क्या है, टाइम लिखो। टाइम, टाइम क्या है, स्केलर है। टाइम क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। टाइम क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। उसके बाद क्या है, करंट लिखो। इलेक्ट्रिक करंट क्या है, वो भी स्केलर है। इलेक्ट्रिक करंट अभी वायर में जा रहा है तो इधर जा रहा है, डायरेक्शन उसको रहता है, लेकिन वो अलग रहता है उसका। वो वेक्टर एडिशन का लॉज फॉलो नहीं करता, वेक्टर एडिशन का लॉज फॉलो नहीं करता, इसलिए करंट को वेक्टर नहीं बोलते, स्केलर बोलते। करंट क्या है, स्केलर लिखो। करंट क्या है, स्केलर। और देखो और कुछ एग्जाम्पल चाहिए तो बोलो, तुमको याद आ रहा है और समझ नहीं रहा। बस हो गया। चलो तो लिखो क्या, स्केलर का डेफिनेशन लिखते हैं। स्केलर का लिखो, स्केलर का डेफिनेशन लिखो, स्केलर डैश। अभी डेफिनेशंस हमको नीट के लिए और जेई के लिए कुछ भी यूजफुल नहीं है। डेफिनेशंस नीट जेई के लिए यूजफुल नहीं है। डेफिनेशंस बोर्ड के लिए भी यूजफुल नहीं है, क्योंकि ये इलेवेंथ का पार्ट है, इलेवेंथ का पार्ट ट्वेल्थ में नहीं पूछेंगे, तो ट्वेल्थ के बोर्ड के लिए भी ये काम का नहीं है, लेकिन इनिशियल चैप्टर्स में मैं डेफिनेशंस लिख के देता हूँ, ठीक है। चलो डेफिनेशन लिखो। ओनली अंडरस्टैंडिंग के लिए डेफिनेशन काम का है, रट्टाबाजी करने के लिए डेफिनेशन काम का नहीं है, रट्टा करने का नहीं डेफिनेशन, ओनली अंडरस्टैंडिंग। चलो स्केलर का डेफिनेशन क्या है, quantities having magnitude, quantities having only magnitude are called scalar quantities. Quantities, quantities Quantities having only magnitude, quantities having only magnitude are called scalar quantities, are called scalar quantities. Quantities having only magnitude are called scalar quantities. अब वेक्टर का डेफिनेशन देखो थोड़ा अलग है, वेक्टर का डेफिनेशन थोड़ा अलग रहता है। Quantities having magnitude and direction, quantities having magnitude and direction are vector. ऐसा नहीं है डेफिनेशन ना, थोड़ा अलग है। देखो देखो वेक्टर का डेफिनेशन नॉर्मली तुमको क्या लगेगा, कांचन तेरा जो बोला है वो बोलता हूँ अभी, ये, ये इतना एक बार देखते हैं। तो quantities having magnitude, quantities having only magnitude are scalar, quantities having magnitude and direction are vector. ऐसा वेक्टर का डेफिनेशन नहीं, वेक्टर का और थोड़ा अलग है। क्वांटिटी को मैग्नीट्यूड भी चाहिए, डायरेक्शन भी चाहिए, और क्या चाहिए, और एक कंडीशन, तो क्या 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 चाहिए देखो, quantities having magnitude, direction and they should also follow laws of vector algebra. तीन कंडीशन से वेक्टर बोलने के लिए किसी भी क्वांटिटी को, किसी भी क्वांटिटी को वेक्टर बोलने के लिए तीन कंडीशन है। उस क्वांटिटी को डायरेक्शन चाहिए, उसको मैग्नीट्यूड भी चाहिए, और तीसरा कंडीशन जो याद नहीं आता लेकिन रहता है, तीसरा कंडीशन क्या है, क्वांटिटीज वेक्टर अलजेब्रा का लॉ फॉलो करना चाहिए। क्वांटिटीज क्या फॉलो करना चाहिए, वेक्टर अलजेब्रा का लॉज भी फॉलो करना चाहिए। अब वेक्टर अलजेब्रा का लॉ मतलब क्या रहता है, मतलब वेक्टर का एडिशन एक नया वेक्टर आता है, वेक्टर का सब्ट्रैक्शन एक नया, नया वेक्टर आता है। वो लॉज हम लोग देखने वाले, addition of vector, subtraction of vectors, वो लॉज देखने वाले, वो लॉज फॉलो होने चाहिए, वो लॉज भी फॉलो होने चाहिए। तो क्वांटिटी को डायरेक्शन भी चाहिए, मैग्नीट्यूड भी चाहिए, और उनका एडिशन और सब्ट्रैक्शन वेक्टर जैसा होना चाहिए, उनका एडिशन और सब्ट्रैक्शन वेक्टर जैसा होना चाहिए। अब वेक्टर जैसा एडिशन क्या रहता है और वेक्टर जैसा सब्ट्रैक्शन क्या रहता है, वो हमको नेक्स्ट होगा, अभी जैसे जैसे चैप्टर आगे जाएगा हो जाएगा, ठीक है। चलो, तो वेक्टर का डेफिनेशन बस इतना नहीं है, हमको इतना लगता है लेकिन ये भी एक्स्ट्रा है। चलो लिखो वेक्टर का डेफिनेशन लिखो, क्या वेक्टर डेफिनेशन लिखो, quantity having, Quantity having magnitude, quantity having magnitude comma direction, quantity having magnitude comma direction and quantity having magnitude comma direction and which follows, and which follows laws of vector algebra, and which follows laws of vector algebra, and which follows laws of vector algebra is called vector quantity, which follow follows laws of vector algebra, which follows laws of vector algebra is called vector quantity, is called vector quantity. ठीक है, quantity having magnitude, direction and which follows laws of vector algebra is called vector quantity. ठीक है, चलो पोटेंशियल डिफरेंस स्केलर है, पोटेंशियल डिफरेंस स्केलर है। ठीक है, विस्कोसिटी वगैरह विस्कोसिटी चैप्टर में देखेंगे, विस्कोसिटी क्या है कैसा है विस्कोसिटी चैप्टर में देखेंगे। ठीक है, विस्कोसिटी प्रॉपर्टी है, विस्कस फोर्स वेक्टर रहता है, विस्कस अभी ड्रैग या फिर विस्कस फोर्स वेक्टर रहता है, वो विस्कोसिटी चैप्टर में देखेंगे। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, अभी वो तुमको हर एक चैप्टर में एकदम क्लियरली हो जाएगा। पोटेंशियल डिफरेंस अब तक हुआ नहीं ना इतने, इतना अच्छे से, पोटेंशियल डिफरेंस तुमको टेंथ में था लेकिन एकदम डिटेल में नहीं हुआ, तो उसका, अ, उस, उस चैप्टर में हो जाएगा, वेक्टर क्या है स्केलर क्या है। ठीक है, चलो तो इतना डेफिनेशन क्लियर। स्केलर मतलब क्या, स्केलर का डेफिनेशन क्या है, ओनली मैग्नीट्यूड है उसको। वेक्टर का डेफिनेशन क्या है, उसको मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन भी है, और वो वेक्टर अलजेब्रा को फॉलो करता है, वेक्टर एडिशन के लॉज को फॉलो करता है, उसको बोलते हैं वेक्टर। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्या देखना है, टाइप्स ऑफ वेक्टर। नेक्स्ट क्या देखना है, टाइप्स ऑफ वेक्टर। ओके, चलो अब क्या है, थोड़ा, अ, वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करने का वो मैं बोलता हूँ, वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे का, कैसे करने का वो बोलता हूँ, उसके बाद टाइप्स देखेंगे तो टाइप्स थोड़ा समझने में आसानी हो जाएगा। ठीक है, चलो ये ऐसा वाई एक्सिस है अपना, ये है एक्स एक्सिस। इधर कौन सा डायरेक्शन लेते हैं हम लोग? नॉर्थ लेते हैं, ठीक है। डाउनवर्ड डायरेक्शन क्या लेते हैं? साउथ लेते हैं। ये क्या है? राइट की तरफ ईस्ट रहता है, ओके, और लेफ्ट की तरफ वेस्ट रहता है, ऐसा डायरेक्शन है। ये ओरिजिन है, ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा प्लेन कैसा है? हॉरिजॉन्टल है सब, ये हॉरिजॉन्टल है। इधर नॉर्थ डायरेक्शन है, नॉर्थ ऊपर नहीं रह सकती है ना, नॉर्थ ऊपर और साउथ नीचे नहीं रहती। नॉर्थ किधर पकड़ते हैं हम लोग? आगे पकड़ते इधर, इधर साउथ है, समझ रहे हैं ना। इधर क्या है? तुम्हारे राइट की तरफ क्या है? तुम्हारे राइट को क्या है? ईस्ट है, और तुम्हारे लेफ्ट को क्या है? वेस्ट है। इधर ईस्ट है, इधर वेस्ट है, तुम्हारे पीछे साउथ है, तुम्हारे आगे क्या है? नॉर्थ है। लेकिन ये मैं यहाँ पे दिखा नहीं सकता, तो इसको ऐसा किया है, इसको ये नॉर्थ और यहाँ पे साउथ है, इधर नॉर्थ है, इधर साउथ है, तो इसको मैंने ऐसा ऊपर उठाया, वर्टिकली रखा है। एक्चुअली कैसा है? हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो देखो इधर एक ऑब्जेक्ट है, इधर एक ऑब्जेक्ट है, इस पे फोर्स है, ईस्ट डायरेक्शन में फोर्स है, ईस्ट डायरेक्शन में इस पे फोर्स है, इस ऑब्जेक्ट पे फोर्स है। कौन सी डायरेक्शन में फोर्स है इस ऑब्जेक्ट पे? ईस्ट डायरेक्शन में फोर्स है, और फोर्स कितना है? 3 न्यूटन। फोर्स कितना है? 3 न्यूटन। तो दिखाने का स्टाइल क्या है? तो फोर्स दिखाने का स्टाइल क्या है? देखो अभी ये लेक्चर एंड हो जाएगा तो वापस उसी लिंक पे क्लिक करके वापस लेक्चर होगा। लेक्चर 1 आवर का है, 40 मिनट्स के बाद लेक्चर एंड होता है, तो 40 मिनट्स के बाद वापस उसी लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन होना है। जो नए लोग हैं उनके लिए बोल रहा हूं, पुराने लोगों को तो पता है। तो चलो इधर अपने अपने काम पे आ जाओ अभी। तो क्या है, यहां पर ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट पर हम लोगों ने कितना फोर्स लगाया? 3 न्यूटन, और कौन सी डायरेक्शन में लगाया? ईस्ट। तो वो शो करने का, वो दिखाने का तरीका क्या है? तो डायरेक्शन 4 का ईस्ट की तरफ है। अभी ये निकालता हूं थोड़ा, मैं तुमको अंडरस्टैंडिंग होने के लिए निकालता हूं। डायरेक्शन क्या है? ईस्ट की तरफ है, तो ईस्ट की तरफ डायरेक्शन रखो उसका, फोर्स का डायरेक्शन क्या है? ईस्ट की तरफ है, तो इधर रखो।
और मैग्नीट्यूड कितना है फोर्स का? डायरेक्शन ईस्ट की तरफ है तो डायरेक्शन ईस्ट की तरफ रखा। और मैग्नीट्यूड क्या है वो कहां से पता चलता है? मैग्नीट्यूड मतलब उस वेक्टर को लेंथ देने का। अगर थ्री न्यूटन का वेक्टर है तो इसका लंबाई थ्री रखो, थ्री यूनिट्स, जो भी इधर अपना यूनिट्स है, सेंटीमीटर है या फिर मीटर है, जो भी, या फिर मिलीमीटर है, जो तुमको यूनिट रखना है वो रखो। अगर थ्री न्यूटन का है तो इसका लेंथ कितना रखो, थ्री रखो, तो ये थ्री न्यूटन का फोर्स हो गया। डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में है, जिस डायरेक्शन में उसको दिखाया वो उसका डायरेक्शन है। और इस वेक्टर का कीमत कितना है, मैग्नीट्यूड कितना है, इस वेक्टर का कीमत कितना है, मैग्नीट्यूड कितना है, वो कहां पर दिखाने का, वो उसकी लेंथ में दिखाने का। लेंथ थ्री का तो मैग्नीट्यूड थ्री का, लेंथ थ्री का तो मैग्नीट्यूड कितना, थ्री का। और डायरेक्शन ईस्ट को है तो ईस्ट का है, तो ये वाला वेक्टर क्या है, टुवर्ड्स ईस्ट, टुवर्ड्स ईस्ट, और कितने मैग्नीट्यूड का, थ्री न्यूटन का। ठीक है, चलो सपोज ऐसा है, सपोज ऐसा है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में फाइव न्यूटन का फोर्स है। ये अभी नहीं है, अभी नया, अभी मैं क्या बोल रहा हूं, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में फोर्स कितना है, फाइव न्यूटन। तो ये है साउथ, ये है वेस्ट, तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन मतलब बराबर बीच में आता है, साउथ वेस्ट मतलब बराबर बीच में आता है। ओके, वो मराठी जैसा नहीं रहता। अभी हिंदी में क्या बोलते हैं उसको मुझे पता नहीं, आग्नेय, ईशान्य, नैऋत्य, ऐसा उधर कुछ सर को दर्द नहीं रहता। इंग्लिश में कैसा रहता है, एकदम सुपर सिंपल रहता है। ओके, ईशान्य किधर है अब तक मुझे कुछ पता नहीं चला। इतना साल पढ़ाई हुआ, सेवेंथ स्कॉलरशिप मैंने क्रैक किया था, एट्थ का एमटीएस, नाइन्थ का एमटीएस क्रैक किया था सब, लेकिन चार पांच महीने में वो ईशान्य और नैऋत्य में भूल जाता था। ठीक है, तो इंग्लिश में लेकिन अच्छा है, इंग्लिश में इजी है। ईशान्य नैऋत्य कुछ नहीं है, साउथ है तो साउथ, वेस्ट है तो वेस्ट, साउथ वेस्ट मतलब दोनों के बीच में, ईशान्य आग्नेय टाइम पास नहीं इधर, इधर बहुत अच्छा है, सिंपल है। इधर अभी हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है, हिंदी में अभी उसको शायद ईशान्य नैऋत्य बोलते होंगे, मुझे वो पता नहीं। इधर ईस्ट है, इधर नॉर्थ है, तो इस, इस डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। इधर क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट। इस डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, नॉर्थ वेस्ट बोलते हैं, नॉर्थ वेस्ट। और इस डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, साउथ ईस्ट बोलते हैं, ऐसा साउथ ईस्ट। इतना सिंपल है, ठीक है। चलो, तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, चलो मीटिंग एंड हो जाएगा अभी थोड़ा, एक दो दस पंद्रह सेकंड में हो जाएगा। साउथ वेस्ट डायरेक्शन में फोर्स कितना है, फाइव न्यूटन। South west.